केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल ने की घोषणा, सरकार ने गर्मियों की छुट्टियों के दौरान भी छात्रों को मिड डे मील उपलब्ध करवाने का लिया फैसला। लॉकडाउन के दूसरे चरण में मनरेगा के तहत काम करने की इजाजत मिलने पर मजदूरों में खुशी की लहर। करनाल में पुलिस ने लॉकडाउन के चलते घर में बंद दो जुड़वा भाइयों का केक कटवाकर जन्मदिन मनवाया, परिजनों ने पुलिस की तारीफ की। और प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता इरफान खान ने दुनिया को कहा अलविदा, मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में ली अंतिम सांस। नमस्कार, मैं सुरेंद्र कुमार। अब समाचार विस्तार से। कोरोना महामारी से उत्पन्न हुए संकट को देखते हुए सरकार इस साल गर्मियों की छुट्टियों को में भी स्कूली बच्चों को मिड डे मील उपलब्ध करवाएगी। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने राज्यों के शिक्षा मंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई चर्चा के दौरान इसकी घोषणा की। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि बच्चों को छुट्टी के दौरान मिड डे मील या इसके समकक्ष खाद्य सुरक्षा भत्ता दिया जाएगा। इस योजना के तहत बच्चों की पोषण संबंधित आवश्यकताओं को पूरा किया जाएगा। कोविड 19 महामारी के दौरान उनकी प्रतिरक्षा क्षमता सुरक्षित रहे, इससे देश भर के स्कूलों के कक्षा एक से आठवीं तक पढ़ने वाले लगभग साढ़े ग्यारह करोड़ बच्चों को लाभ मिलेगा। केंद्र सरकार इसके लिए लगभग नौ सौ अट्ठावन करोड़ रुपयों की अतिरिक्त राशि और तीन लाख मीट्रिक टन खाद्यान्न उपलब्ध करवाएगी। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरीब परिवारों की भोजन संबंधित आवश्यकताओं का ध्यान रखने को कहा था। ऐसे में सरकार का ये निर्णय उसी दिशा में उठाया गया एक महत्वपूर्ण कदम है। लॉकडाउन का दूसरा चरण के तहत दूसरे ज्यादा असर जो है दिहाड़ीदार मजदूरों की परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। ऐसे में सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में मनरेगा के तहत कार्य करने की इजाजत दे दी है, जिससे मजदूरों में खुशी की लहर है। रोहतक के घीजी गांव में मनरेगा के तहत तालाब की खुदाई और माइनर की सफाई का काम शुरू किया गया है। रोहतक के उपायुक्त आर एस वर्मा खुद मजदूरों के बीच पहुंचे और उनसे बातचीत की। मनरेगा योजना के तहत हरियाणा में तीन सौ नौ रुपये प्रतिदिन मजदूरी दी जाती है। हरियाणा में मनरेगा की मजदूरी की दर पूरे देश भर में सबसे ज्यादा है। कोरोना महामारी के फैलाव को रोकने और बचाव के लिए सोशल डिस्टेंस का भी विशेष तौर पर ख्याल रखा जा रहा है।
में काम मिला, हमने बहुत खुशी हुई। हमारे बच्चे सुख से रोटी दाल रोटी खा लेंगे और इसलिए हमने बहुत अच्छा काम माना आपको।
मनरेगा हमारे से काम दिया।
लॉकडाउन मिलने के कारण कारण हम बेरोजगार हो गए थे और ये नरेगा का काम मिलने से हमको रोज़गार मिल गया है, इससे हम खुश हैं। पहले हम दिहाड़ी मजदूरी करते थे जी। कई महीने ये भी किया है जी।
सरकार की हिदायतों के अनुसार लॉकडाउन के दौरान हमारे जितने भी गरीब अकुशल मजदूर हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा काम मिले और वो काम पे रहें। इसी के मद्देनज़र हमारे जितने प्रोजेक्ट गत वर्ष से इकतीस मार्च को अधूरे रह गए थे, उन सभी पे जोर शोर से कार्य प्रारंभ किया गया। ये आज आपके सामने जिला रोहतक के खंड सापला गांव गीजी में सोडा वाले तालाब की मनरेगा के तहत ये आ, मिट्टी निकालने का कार्य, खुदाई का कार्य चल रहा है और इसकी लागत सात पॉइंट पचपन लाख है। और इसके साथ ही इस गांव में ये दूसरा कार्य भी है जिसकी लागत लगभग पौने दस लाख रुपए है। इसमें काफ़ी सारे जो हमारे अकुशल मजदूर हैं उनको मजदूरी मिल रही है।
करनाल के दो जुड़वा भाइयों नवतेश और प्रतीक के जन्मदिन पर केक काटने की इच्छा जताने पर उनके पिता ने सेक्टर छह चौकी से संपर्क करके चौकी इंचार्ज सुरेंद्र सिंह से बात की। चौकी इंचार्ज सुरेंद्र सिंह ने न केवल बच्चों के जन्मदिन के केक का प्रबंध किया बल्कि खुद केक लेकर पहुंचे और उन्हें जन्मदिन की बधाई दी। चौकी इंचार्ज ने कहा कि जैसे ही उन्हें इन बच्चों के जन्मदिन का पता चला तो उन्हें अपनी ड्यूटी के साथ कम्युनिटी पुलिसिंग का ख्याल आया और दोनों बच्चों के जन्मदिन पर उन्हें सरप्राइज दिया। उन्होंने बताया कि संक्रमण को फैलने से रोकने में लोगों का भरपूर समर्थन मिल रहा है। लोग घरों में रहकर पुलिस का हौसला बढ़ा रहे हैं। सुरेंद्र सिंह ने कहा कि हम सबको लॉकडाउन का सख्ती से पालन करना चाहिए। जन्मदिन मना रहे बच्चों और उनके परिजनों को भी पुलिस द्वारा दिया गया सरप्राइज बहुत अच्छा लगा और उन्होंने जमकर करनाल पुलिस की तारीफ की।
आपको पता है कि मार्केट सारी बंद है और पॉसिबिलिटी नहीं है कि घर से बाहर निकलने की भी। और पुलिस डिपार्टमेंट से हमने रिक्वेस्ट की थी, जो शैलेंद्र जी ने आज जो सपना था वो पूरा कर दिया हमारा बच्चों का। और सबसे बड़ी खुश खुश नसीब बात यह है कि टाइम भी यही था जब ये बर्थ हुआ था इनका, टाइम भी यही था पाँच साढ़े पाँच बजे का।
प्लीज़ हमें केक मुहैया कराया जाए, तो उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट को स्वीकार किया और आज इन्होंने हमारे को केक अरेंज करवाकर इनका लॉकडाउन में बर्थडे सेलिब्रेट करने की इजाज़त दी हमें। मैं इस पुलिस डिपार्टमेंट का बहुत बड़ा धन्यवाद करती हूँ और ये लम्हा पूरी ज़िंदगी भर नहीं भतीजे मेरे भूल पाएंगे ना मैं भूल पाऊंगी।
सर मैं बताता हूँ, मेरी खुद की फैमिली में किसी बच्चे का बर्थडे था, हम लॉकडाउन की वजह से वो नहीं मना पाए, बट जैसे ही मेरे पास कॉल आई आज दोपहर को गई साहब की, तो इनका थोड़ा मन उदास था कि ट्विंस बेबी हैं और छोटे हैं बहुत, इनका ये बर्थडे नहीं मना पा रहा है। तो एक बार तो मैंने भी सोचा कि अवेलेबल नहीं हो पाएगा, बट मैंने घर पे अपने बिटिया से बात की, उन्होंने बोला कि पापा मैं तैयार कर दूंगी। तो फिर मैंने इनको बड़े हौसले से कहा कि भैया आप मनाओ अपने बच्चों का बर्थडे और हम केक अवेलेबल करवा करवाएंगे। तो बड़ी खुशी होती है जी।
नेशनल अवार्ड से सम्मानित और अनेक पुरस्कार और प्रसिद्धि अपने नाम कर चुके अभिनेता इरफान खान हमारे बीच नहीं रहे। वो कई दिनों से कैंसर से पीड़ित थे। उनके निधन की खबर से पूरी फिल्म इंडस्ट्री और पूरे देश में शोक की लहर है। इरफान खान ने बॉलीवुड के साथ साथ हॉलीवुड की कई फिल्मों में काम किया। उन्होंने अपनी शानदार अदाकारी से दर्शकों के दिलों में अपना एक खास मुकाम बनाया है। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में एक्टिंग की शिक्षा ली। चाणक्य, भारत एक खोज, सारा जहां हमारा और चंद्रकांता जैसे धारावाहिक में काम कर चुके थे। उन्होंने पहली बार 2005 में रिलीज हुई फिल्म रोग में लीड रोल निभाया था। लंच बॉक्स, हैदर, पीकू और पान सिंह तोमर जैसी फिल्मों के लिए उन्हें हमेशा याद किया जाएगा। फिल्म पान सिंह तोमर के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड के लिए भी सम्मानित किया गया था। उन्हें भारत सरकार की तरफ से पद्मश्री अवार्ड से भी नवाजा गया था। अपने खराब स्वास्थ्य को लेकर वो मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में भर्ती हुए थे, जहां उनकी तबीयत अचानक बिगड़ी और उन्हें आईसीयू में भर्ती किया गया। आज सुबह वो इस दुनिया को अलविदा कह गए। सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी अभिनेता इरफान खान के निधन पर ट्वीट कर दुख जताते हुए कहा, इरफान खान एक बहुमुखी अभिनेता थे। उनके निधन के बारे में सुनकर दुख हुआ। उनके परिवार, दोस्तों के प्रति मेरी संवेदना। ओम शांति। जींद जिले के गांव निडानी में कोविड 19 को हराकर शाहिल और धीनदार अपने घर पहुंचे। दोनों ने सरकार और चिकित्सकों का आभार व्यक्त किया। उन्होंने लोगों से लॉकडाउन का पालन करने के लिए कहा। तबलीगी जमात के संपर्क में आने से कोरोना संक्रमण हुआ था पहला व्यक्ति। उन्होंने बताया कि पीजीआई रोहतक में उन्हें बेहतर उपचार मिलने के साथ चिकित्सकों ने भरपूर सहयोग देकर उनका मनोबल बढ़ाया। उन्होंने मुस्लिम समाज से अपील करते हुए कहा कि रमजान के इस महीने में सभी अपने घरों में रहकर नमाज अदा करें और रोज़ा रखें। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन का पालन करने से ही इस महामारी से मुक्ति पाई जा सकती है।
मैं भी तरह पूरी तंदुरुस्त, पहले भी कोई दिक्कत नहीं थी, अभी कोई दिक्कत नहीं है। मैं पूरी तरह से तंदुरुस्त हूँ, पूरा पालन करे, अपने घर नमाज पढ़े और बाहर नमाज अदा नहीं करे, अपना रमज़ान का भी ना लगा, अपने घर ही नमाज पढ़े। मैं एक और कहना चाहता हूँ जी, अपने घरों में रहें, अपने दूर रहे, इस बीमारी से सावधान रहे।
जो पहले कोरोना पॉजिटिव पाया था, उसके बाद मेरा रोहतक पीजीआई से मेरा इलाज हुआ है और मैं अब बिल्कुल स्वस्थ हूँ, कोई दिक्कत नहीं मुझे किसी प्रकार की भी। और मैं सभी मुस्लिम समाज से के लोगों से भी यही अनुरोध करता हूँ कि वो अपने घरों में रोज़े रखें और घर में इबादत करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और जो माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा आदेश दिए गए उनका घर में रहते हुए पालन करें।
सूचना प्रौद्योगिकी कंपनियों के कर्मचारी 31 जुलाई तक घर से काम कर सकते हैं। सरकार ने वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क नियमों में छूट 31 जुलाई तक बढ़ा दी है। सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने सभी सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रियों के साथ बैठक में इस निर्णय की जानकारी दी। कंपनियों को पहले कार्यालय का वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क घर के कंप्यूटर नेटवर्क से जोड़ने की अनुमति नहीं थी। अन्य छूटों में सूचना प्रौद्योगिकी और सूचना प्रौद्योगिकी सक्षम सेवाओं के लिए सुरक्षा जमा की आवश्यकता और घर से काम करने की सुविधा संबंधी शर्तें शामिल हैं। कर्मचारियों को घर से काम करने की अनुमति दी जाएगी या कब उन्हें कार्यालय आकर काम करने को कहा जाएगा, ये कंपनी भर करेगा।
सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री ने यह भी कहा कि कोविड 19 जैसी महामारी की स्थिति में विस्तृत दिशा निर्देश तैयार करने के लिए राष्ट्रीय स्तर की रणनीति समिति गठित की जाएगी। पलवल जिले में राष्ट्रीय आजीविका मिशन योजना ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं के लिए वरदान साबित हो रही है। जिले के गांव मंडोरी में महिलाओं ने दो स्वयं सहायता समूह बनाए हैं, जो मास्क, ग्लव्स, पीपीई किट और कपड़े का सामान तैयार कर रही हैं। समूह की महिलाएं अन्य महिलाओं को भी समूह के साथ जोड़ने के लिए जागरूक कर रही हैं, ताकि आर्थिक रूप से कमजोर महिलाएं भी आत्मनिर्भर बन सकें। कविता ने बताया कि हरिदर्शन महिला स्वयं सहायता समूह से तेरह महिलाएं जुड़ी हैं, जो अपने घर पर रहकर ही कार्य कर रही हैं।
महिलाएं इधर मास्कों का काम करती हैं और उसके साथ साथ हम लोअर टी शर्टों का काम करते हैं, जिससे कि उन महिलाओं को अच्छी वेतन मिल जाती है और अपना घर का काम अच्छे से कर पाती हैं। और हम और महिलाओं को भी जागरूक करने की कोशिश करते हैं कि वो आए, अपना घर का काम निपटा के और इधर काम करें, ताकि उनको भी कुछ पैसे मिल सकें और अपना घर का खर्चा चला सके, ताकि लॉकडाउन के इस मुश्किल समय में वो अपने घर का कुछ खर्चा चला सकें। इसलिए हमने एक छोटी सी कंपनी खोली हुई है और हम इधर सारी महिलाओं को काम पे लगा।
राष्ट्रीय आजीविका मिशन ब्लॉक हथीन के कार्यक्रम प्रबंधक मोहम्मद शाजिद ने बताया कि योजना का उद्देश्य गरीब परिवारों को सक्षम और प्रभावशाली बनाकर उनकी पारिवारिक आय को बढ़ाना है। योजना के अनुसार समूह को वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है।
कार्यरत हैं हथीन खंड में, जिनके लिए हमने अलग अलग हर स्कीम है। फाइनेंशियल असिस्टेंट में आरएफ होता है दस हज़ार रुपये का, उसके बाद में सीआईएफ होता है ग्राम संगठन बनने के बाद में, और उसके अलावा बैंक बैंक लिंकेज होता है। बैंक लिंकेज में हमारा छः महीने।
लॉकडाउन के दौरान काम नहीं मिलने के कारण सिरसा के दिहाड़ीदार मजदूरों का घर खर्चा चलाना मुश्किल हो गया था। अब मनरेगा के तहत उन्हें मजदूरी मिलने से वो काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। मजदूरों ने सरकार का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि मुश्किल समय में भी उन्हें काम उपलब्ध करवाया है। मनोज ने बताया कि घर रहने से उसकी आर्थिक स्थिति पर काफ़ी असर पड़ा था, कोई काम नहीं था, लेकिन मनरेगा के तहत अब उन्हें रोजगार मिल गया है।
थे और मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री का बहुत धन्यवाद है। हमें मनरेगा तक काम काम दिया। दिक्कत सभी थी जी, काम नहीं था, पैसे नहीं थे, बेरोजगारी थी।
निर्मला रानी और राजदुलारी ने बताया कि हमें रोजगार मिल गया है, इसके लिए प्रधानमंत्री का धन्यवाद करते हैं।
खाने पीने की इन सब चीज़ों की दिक्कत है। अब काम मिलेगा तो प्रधानमंत्री का धन्यवाद है जी। हाँ अब काम कर रहे हैं।
लॉकडाउन के दौरान दिक्कत आ रही थी जी, बहुत परेशान थे। अब मनरेगा से काम मिला है तो मजदूरी मिलती है।
लॉकडाउन के चलते किसानों को खेतों में फसल उगाने के लिए बीज, खाद और फसली दवाइयां ना मिलने से परेशानी का सामना करना पड़ रहा था, परंतु सरकार द्वारा लॉकडाउन में छूट मिलने से कैथल जिले के किसानों ने सरकार के इस निर्णय की सराहना की।
धान और सब्जियों की खेती के लिए मशहूर कैथल में लॉकडाउन के चलते बीज, खाद और फसली दवाइयों की दुकानें पूरी तरह बंद थी, जिस कारण किसानों को बिजाई करने में परेशानी आ रही थी। सरकार द्वारा लॉकडाउन में कुछ दुकानों को छूट मिलने से किसान अब अपनी जरूरत के अनुसार फसलों के लिए जरूरी सामान खरीद रहे हैं। उन्होंने कहा कि खेत फसल बेचने के लिए तैयार थे, लेकिन बीज खाद नहीं मिल रहा था। अब सरकार ने छूट देकर उनकी समस्या का समाधान कर दिया है, इसलिए वो सरकार का आभार व्यक्त करते हैं।
वो अपना बीज, अपनी ज़रूरत का सामान जो उसे ज़रूरत है, गेहूँ कटाई के बाद उसे सब्जी लगानी है, अपने जानवरों के लिए उसको चारा लगाना है, जिस चीज़ की उसे ज़रूरत थी ज्वार के बीज की, उसे बड़ी आसानी से उपलब्ध हो रही है और वो खुश इस चीज़ की खुशी महसूस कर।
अब सरकार ने जो दूसरा लॉकडाउन हुआ है उसमें रियायत दे के हमारी दुकानें लगभग आठ से नौ घंटे खुल रही हैं। तो अब चारे का बीज चल रहा है, उनकी गेहूँ कटाई के बाद उनको नवी नवी सब्जियों का बीज बोने के लिए चाहिए था, खाद भी चाहिए था, दवाई भी चाहिए थी, वो अब उन्हें आसानी से उपलब्ध हो रहा है।
बहुत अच्छा किया जी।
अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल ने की घोषणा, सरकार ने गर्मियों की छुट्टियों के दौरान भी छात्रों को मिड डे मील उपलब्ध कराने का लिया फैसला। लॉकडाउन के दूसरे चरण में मनरेगा के तहत काम करने की इजाजत मिलने पर मजदूरों में खुशी की लहर। करनाल में पुलिस ने लॉकडाउन के चलते दो जुड़वा भाइयों के जन्मदिन का केक काटकर दी बधाई, परिजनों ने पुलिस की तारीफ की। और प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता इरफान खान ने दुनिया को कहा अलविदा, मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में ली अंतिम सांस। समाचार में आज इतना ही, नमस्कार।